Hello guys, welcome back to my YouTube channel Reena kitchen point channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं रीना और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं Spanish omelette की Recipe जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनाने में भी बेहद आसान है। आप इसे बहुत ही जल्दी मिनटों में बना के तैयार कर सकते हैं। हेल्दी भी Recipe है, तो एक बार ये Recipe बनानी बनती है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आती है, Recipe आपको पसंद आती है Spanish omelette की, तो प्लीज़ वीडियो नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें और Reena Kitchen point चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। तो चलिए चलते हैं किचन में, देखते हैं Spanish omelette बनाने की Recipe.
Spanish omelette जितना देखने में टेस्टी लगता है उससे कहीं ज़्यादा स्वादिष्ट ये खाने में होता है और इसके अंदर दिया गया है ट्विस्ट चीज़ के साथ, जो कि और भी ज़्यादा इसके टेस्ट को बढ़ा देता है। तो Spanish omelette खाने में भी जितना टेस्टी है उतना बनाने में भी बहुत आसान है। अगर आपको सडनली भूख लग रही है और आपको खाना है बहुत ही टेस्टी सा कुछ, तो आप इंस्टेंट ये Spanish omelette बना सकते हैं, जो कि बहुत जल्दी और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इसको बनाने के लिए हम फ्लेम ऑन कर लेंगे और उसके ऊपर रख लेते हैं हम यहाँ पर पैन, जिसमें हम डाल देंगे ऑयल। तो मैं यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ और लगभग यहाँ पे हम एक बड़े चम्मच के करीब ऑयल यूज़ करेंगे और इसे अच्छे से फैला लेते हैं पैन के ऊपर। जैसे ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो हम इसके अंदर डाल देंगे वेजेस। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ पोटैटो यानी कि आलू, बारीक कट करा हुआ, बहुत बारीक कट कर लिया है आलू को और इसको हमें अच्छे से सौटे करना है, यानी कि इन्हें अच्छे से हमें भूनना है जब तक कि इनमें ब्राउन कलर की कोडिंग ऊपर नहीं आ जाती, हल्के से ये ब्राउन दिखने नहीं लगते तब तक इन्हें हमें भूनना है। और आलू को थोड़ा सा चला चला के भूनिएगा, यानी कि आप छोड़ मत दीजिएगा क्योंकि आलू चिपक भी जाते हैं नीचे। तो वो अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं। जब इस तरीके के हो जाएंगे तो उसके बाद हम इसमें डाल देंगे बाकी की सब्जियां, जैसे कि यहाँ मैंने शिमला मिर्च ली है, बहुत बारीक कट करी हुई हरी शिमला मिर्च, एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक कट की हुई। दोनों चीज़ों को यहाँ पर हम अच्छे से मिक्स करके सौटे करेंगे। साथ में मैं यहाँ पर लेने वाली हूँ हरी मिर्च, तो मैं यहाँ पर दो हरी मिर्च बारीक कट करके ले लेती हूँ। और अब इसके बाद हम इसे भूनेंगे जब तक ये सॉफ्ट नहीं हो जाता। उसको सॉफ्ट करने के लिए हम यहाँ पर ले लेते हैं नमक, तो नमक का फ्लेवर भी इसके अंदर चला जाएगा और साथ में ही प्याज वगैरह जो है ना बहुत जल्दी भी सॉफ्ट हो जाएंगी, तो ज़्यादा समय नहीं लगेगा और ये बहुत जल्दी तैयार हो जाता है क्योंकि आलू पहले ही पके हुए हैं। और देखिए बिल्कुल अच्छे से डन हो चुका है, प्याज वगैरह भी सॉफ्ट हो चुकी है। तो यहाँ पे हम जो गैस की फ्लेम है उसको बंद कर देते हैं और जो सब्जियाँ हैं इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे एक बाउल में। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे, जो कि है अंडों के साथ। तो यहाँ पर हमने लिए हैं चार अंडे और एक खाली बाउल, जिसमें कि मैं अंडों को क्रैक करके उस बाउल में निकाल लूँगी।
तो सभी अंडों को हमें तोड़ के इसके अंदर डाल देना है और जैसे ही अंडे हो जाएँगे हम इसमें क्रैक करके अच्छे से निकाल लेंगे। तो उसके बाद इसे हम थोड़ा सा फेंट लेंगे जिससे कि येलो पार्ट और वाइट पार्ट एग का मिक्स हो जाए अच्छे से। तो इसे अच्छे से हम फेंटेंगे और जब ये फेंटने के बाद इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे, क्योंकि ये Spanish omelette है तो इसमें ज़्यादा कुछ ऐड नहीं करना होता, बहुत कम मसालों का यूज़ होता है। तो उसके लिए हम यहाँ पे नमक डाल रहे हैं और नमक थोड़ा ध्यान से रखिएगा क्योंकि पहले भी ऐड करा है। साथ में हमने इसमें डाला है काली मिर्च का पाउडर, क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ यही दो चीज़ें जाती हैं, बाकी के कोई मसाले ऐड नहीं करे जाते, लेकिन फिर भी ये बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे हम दोनों चीज़ डालने के बाद इन्हें अच्छे से फेंट लेंगे जिससे कि मिर्च और नमक वगैरह सब कुछ इसमें अच्छे से मिक्सअप हो जाए। तो देखिए डन हो गया है, अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब इसके अंदर हम डाल देते हैं सब्जियाँ। मैंने यहाँ पर लिए हैं एक टमाटर बारीक कट किया हुआ और वो सब्जियाँ जो भुनी हुई हैं हमने, आलू, शिमला मिर्च और प्याज। इसके साथ हम डालेंगे इसमें हरा धनिया और साथ में मैं यहाँ पर लेने वाली हूँ ब्रेड। तो मैं यहाँ पे दो ब्रेड ले रही हूँ जिन्हें तोड़ के बारीक कर दिया है और आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं ब्रेड वाले प्रोसेस को, लेकिन इसमें पता नहीं चलता है कि ब्रेड गई है अंदर, क्योंकि इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और ब्रेड जो है इसके अंदर बिल्कुल मिक्सअप हो जाएगी। तो ब्रेड की जो पार्ट है वो ऑप्शनल है, आप चाहें तो ब्रेड ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास है, अगर नहीं है ब्रेड तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। बस अंडों में वेजेस ऐड कीजिए और अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है, कितना कलरफुल कितना सुंदर भी दिखाई दे रहा है, क्योंकि रेड और ग्रीन का जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत अच्छा लग रहा है। तो अब इसके बाद जब ये इस तरीके से हम मिक्स कर चुके होंगे, ये पार्ट हमारा अच्छे से डन हो चुका होगा, तो हम फिर से वापस चलते हैं गैस की तरफ। गैस की फ्लेम ऑन करेंगे और वही पैन जिसमें हमने वेजेस को सौटे करा था वापस से पैन को रख लेंगे गैस पे। अब इसमें मैं वापस डाल रही हूँ ऑयल। तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा ऑयल अच्छे से लगाना है और उसे फैला लेना है। और जैसे ही ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाए तो उसके बाद जो हमने बैटर तैयार करा है एग का और वेजेस का, वो बैटर लेना है, उसे दो पार्टों में डिवाइड करना है, यानी कि उसे हम दो बार यूज़ करने वाले हैं। तो पहला पार्ट जो है मैं अच्छे से नीचे फैला लेती हूँ पैन के ऊपर, अच्छे से लगा लीजिए चारों तरफ फैलाते हुए। और जब फर्स्ट पार्ट अच्छे से आपका लग जाए तो उसके बाद हमें यूज़ करनी है चीज़। तो यहाँ पे इसमें चीज़ जो कि बहुत अच्छा टेस्ट देती है, लेकिन ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपके पास में चीज़ नहीं है तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ये बिना चीज़ के बन नहीं सकता। बिना चीज़ के भी ये बहुत टेस्टी बनता है। बस आप उसमें बैटर को नॉर्मल पैन में फैला के ढक सकते हैं। यहाँ पे मैंने चीज़ लगाई है और चीज़ के ऊपर फिर से जो बैटर का सेकंड पार्ट बचा रखा है उसको इसके ऊपर हम अच्छे से फैला लेंगे, अच्छे से लगा देना है जिससे कि बिल्कुल भी चीज़ दिखाई नहीं देगी। और चीज़ को बिल्कुल अच्छे से कवर कर देंगे बैटर के साथ में।
अच्छे से फैलाते हुए आप इनको लगा लीजिए तो ये बिल्कुल अच्छे से डन हो गया है। सभी चीज़ के जो कॉर्नर्स हैं सब कुछ मैंने इस ऊपर वाले बैटर से अच्छे से कवर कर दिया है और बिल्कुल अच्छे से ये हो चुका है। गैस की फ्लेम ध्यान रखिएगा, बिल्कुल लो रखनी है हमें, यानी कि बिल्कुल लो पे आपको इसे पकाना है। अब हम इसे ढक के चार से पाँच मिनट के लिए छोड़ेंगे, लेकिन फ्लेम हमने बिल्कुल लो की हुई है, क्योंकि अगर आप हाई कर देंगे या मीडियम हाई कर देंगे तो वो जल सकता है, जिससे कि अच्छे से पक जाए। इसके लिए फ्लेम को लो होना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए अच्छे से नीचे से एक पार्ट जो है इसका हो चुका है। तो इसको हम जो है ना टर्न कर लेते हैं, यानी कि दूसरी तरफ से भी हमें पकाना है अच्छे से। तो इस तरीके से प्लेट लेंगे, प्लेट को रख के हम इसे इसके ऊपर पका लेंगे। अब इसके बाद हमें क्या करना है, फिर से हमें पैन में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे हम, जिससे कि हम जब वापस जो उस पार्ट को चेंज करके रखें तो वो चिपके नहीं, वो भी अच्छे से पक जाए। तो दूसरा पार्ट हमने इसके अंदर रख दिया है, फोल्ड करके उसे चेंज करके टर्न करके और ढक दिया है, जिससे कि वो सेकंड पार्ट भी अच्छे से हमारा ब्राउन हो जाए, पक जाए। तो ये दोनों पार्ट जो हैं एग के पकाने बहुत ज़रूरी हैं omelette के, तभी जो इसका टेस्ट फ्लेवर है वो बिल्कुल परफेक्ट आएगा। तो फाइनली omelette तैयार है और देखिए कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है, बहुत ही, और बिल्कुल परफेक्ट अच्छे से पक चुका है। आपने बैक साइड का भी पार्ट देखा है, अच्छे से ब्राउन हो गया है, ये फ्रंट का पार्ट भी अच्छे से ब्राउन हो गया है और ये अंदर तक पक चुका है, इसलिए फ्लेम को लो करा जाता है। तो चलिए इसकी कटिंग करके भी आपको दिखा देते हैं कि Spanish omelette दिखता कैसे है अंदर से, अंदर जो चीज़ थी वो कैसी दिखती है। और खाने में तो यकीनन जब आप खाएंगे आपको तभी इसका ओरिजिनल टेस्ट पता चल पाएगा। तो देखिए बीच में जो है वाइट दिखाई दे रहा है, ये बिल्कुल चीज़ है इसके बीच में, और ऊपर नीचे वेजेस हैं, एग है और बहुत टेस्टी, बहुत ही यूनिक सा इसका फ्लेवर है। तो अगर आपको समय की कमी है और कुछ स्पेशल बनाना है, कुछ जल्दी बनाना है, तो आप ये Spanish omelette ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बेहद बेहद ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। अगर वीडियो पसंद आए, Recipe पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें और Reena Kitchen point चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। तो चलिए फिर मिलते हैं एक और नई टेस्टी सी Recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।